आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार तो इस प्रश्न में दिया है किसी ट्रेन को 60 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म पर को पार करने में 14 सेकंड लगते हैं, जबकि प्लेटफॉर्म पर स्थित किसी खंबे के सामने से गुजरने में 10 सेकंड लगते हैं। यदि समान गति को चलने वाली किसी दूसरी गाड़ी को खंबे को पार करने खंबे के सामने से गुजरने में 9 सेकंड का टाइम लगता है तो गाड़ियों की लंबाइयों का अंतर क्या होगा, ठीक है? तो सबसे पहले माना पहली गाड़ी की लंबाई पहली गाड़ी की लंबाई जो है वो कितनी है? एल मीटर है, ठीक है? ये हमने मान लिया। तो अब 60 मीटर हमारे पास में क्या है? साठ मीटर क्या है? प्लेटफॉर्म है। तो उसको पार करने में चौदह सेकंड लगते हैं, ठीक है? तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं? देखो, चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, ठीक है? तो कुल दूरी जो है वो कितनी हो जाएगी? प्लेटफॉर्म कितना है? साठ मीटर का है, प्लस एल मीटर उसकी लंबाई है, ठीक है? और यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं? चौदह सेकंड, समय जो है वो चौदह सेकंड का लगता है, ठीक है? तो समय बराबर है चौदह सेकंड, ठीक है? तो यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ? चाल बराबर क्या हो जाएगा? दूरी बटा समय हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ? यहाँ से मैं बोल सकता हूँ चार जो है, चाल जो है वो कितनी आ जाएगी? दूरी जो है वो कितनी हो जाएगी? साठ प्लस एल, और बटा में कितना हो जाएगा? समय कितना हो जाएगा? चौदह, ठीक है? ये आ गई चाल हमारे पास एक तरीके से, इस इस तरीके से। अब दूसरे तरीके से क्या हो जाएगी? खंबे के सामने से 10 सेकंड में लगते हैं, ठीक है? 10 सेकंड लगते हैं खंबे के सामने से जाने में, ठीक है? तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं? दूरी जो है वो हमारे पास में कितनी हो जाएगी? दूरी कितनी हो जाएगी? लंबाई, जो का, जो गाड़ी की लंबाई है उसके बराबर दूरी हो जाएगी, ठीक है? और समय जो है वो कितना हो जाएगा? समय जो है वो 10 सेकंड का हो जाएगा, ठीक है? तो 10 सेकंड, तो यहाँ से चाल जो है वो कितनी बनेगी? देखो यहाँ से L बटा कितनी हो जाएगी? 10। अब दोनों साइड तरफ से चालें तो बराबर होने वाली है, ठीक है? तो यहाँ से कितना हो जाएगा? L बटा दस बराबर साठ प्लस L बटा चौदह, ठीक है? तो यहाँ से कितना हो जाएगा? L बटा यहाँ पे पाँच बराबर यहाँ से कितना हो जाएगा? साठ प्लस L बटा सात, ठीक है? तो यहाँ से कितना हो जाएगा? सात एल बराबर यहाँ से कितना हो जाएगा? छः पन्ना तीस, ठीक है? तो तीन सौ प्लस यहाँ से कितना हो जाएगा? पाँच एल, ठीक है? तो यहाँ से कितना हो जाएगा? दो एल बराबर तीन सौ, तो एल बराबर कितनी हो जाएगी? डेढ़ सौ मीटर हो जाएगा, ठीक है? तो एल क्या हो गया? डेढ़ सौ मीटर हो गया, ठीक है? अब देखो यहाँ से हमको क्या बोला है कि जो दूसरी गाड़ी है समान चाल से चल रही है, ठीक है? तो चाल हम ज्ञात कर सकते हैं उसकी। तो ये डेढ़ सौ हमारे पास में कितना हो गया? लंबाई हो गई, तो यहाँ पे देखो डेढ़ सौ बटा कितना आ गया? दस, यानी कि पंद्रह पंद्रह मीटर प्रति सेकंड क्या हो गई? उसकी चाल हो गई, ठीक है? पंद्रह मीटर प्रति सेकंड उसकी चाल हो गई। अब दूसरी गाड़ी जो है वो कितने में पार कर रही है? नौ सेकंड में पार कर रही है, ठीक है? तो दूसरी गाड़ी के लिए, दूसरी गाड़ी के लिए कितना हो जाएगा, देखो अब उसकी जो लंबाई है उसको हमने एल मान लिया, ठीक है, तो एल डैश मान लिया, ठीक है, तो यहाँ पे देखो के लिए माना गाड़ी की लंबाई कितनी है, रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है, एल डैश मीटर है, ठीक है, तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं, और समय जो है वो हमारे पास 9 मीटर का है, चाल हमको 15 दे रखी है, ठीक है, तो एल डैश बटा यहाँ से कितना हो जाएगा, यहाँ से कितना हो जाएगा, 9 सेकंड का हो जाएगा, ठीक है, तो 15 गुणा 9, ठीक है, तो 15 गुणा 9 कितना हो गया हमारे पास में, 135 बराबर एल डैश हो जाएगा, ठीक है, तो अंतर जो है दोनों का ये कितना आ जाएगा, 15 मीटर का आ जाएगा, ठीक है, तो ये इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, ठीक है, तो जो पहला विकल्प है वो क्या हो गया, सत्य हो गया। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।